चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन रीड कर लो। क्वेश्चन क्या कह रहा है, we have a galvanometer of resistance twenty five ohm, it is shunted by a two point five ohm wire, ठीक है। The part of total current that flows through the galvanometer is given as, ठीक है। सबसे पहले आप ये देखो कि हमारा एक जो सर्किट होता है वो होता है आइडियल सर्किट, जिसे नॉर्मली ओम्स लॉ वेरीफाई करने के लिए हम कैसा बनाते हैं, ये सर्किट होता है, ठीक है। ये की हो गया और ये वोल्ट मीटर हो गया, potential difference, terminal potential difference V volt है, एमीटर का पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल, ये रेजिस्टेंस है एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, यहाँ पैरेलल में हमने वोल्ट मीटर लगा दिया, we volt का पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल ये हुआ। अमीटर देखो, गैल्वेनोमीटर के साथ जब भी शंट रेजिस्टेंस लगाया जाता है, इसका मतलब ये है कि आप गैल्वेनोमीटर को अमीटर की तरह ट्रीट करना चाहते हो, मतलब बनाना चाहते हो, कन्वर्ट करना चाहते हो। तो आप क्या करते हो, यहाँ पर एक शंट रेजिस्टेंस पैरेलल में लगाते हो हमेशा गैल्वेनोमीटर के साथ। शंट रेजिस्टेंस को ऐसे डिनोट करते हैं और ये लो वैल्यू का रेजिस्टेंस होता है, ये पॉइंट याद रखना, ठीक है। अब एमीटर की जगह क्या यूज करना है हमको, गैल्वेनोमीटर, तभी तो हम कन्वर्ट कर पाएंगे, ठीक है। कन्वर्जन होता है गैल्वेनोमीटर टू एमीटर, तो यहाँ गैल्वेनोमीटर यूज करना है, यहाँ जी ओम का रेजिस्टेंस ये हो गया। बैटरी से या सेल से करंट निकली आई, इधर गई और इधर गई करंट, इधर गई आई जी, इधर गई आई माइनस आई जी करंट। यहाँ दो पॉइंट है, ए और बी पॉइंट है, तो इन दोनों पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, अगर गैल्वेनोमीटर से जाते हो तो आई जी इंटू जी होगा, अगर शंट रेजिस्टेंस की तरफ से जाते हो तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, I minus I G into S होगा। ये दोनों वैल्यूज आपस में इक्वल हैं, तो आप लिख सकते हो I G into capital G is equal to I minus I G into S, ठीक है। इसको आप थोड़ा सा सॉल्व कर लो, I G into capital G is equal to I into S, I into S minus I G into S, I G को इधर ले जाओ, आई जी कॉमन ले लो साथ में, G plus S is equal to I into S, ठीक है। इसको आप लिख सकते हो I G upon I is equal to S upon G plus S. तो क्वेश्चन में कह रहा है part of total current that flows through the galvanometer, part of यानी जो गैल्वेनोमीटर से जो करंट फ्लो कर रही है वो टोटल करंट का कितना पार्ट है। तो S की वैल्यू पुट कर दो, S की वैल्यू कितनी दी हुई है, ये S की वैल्यू टू पॉइंट फाइव, ठीक है, S की value two point five divided by galvanometer का रेजिस्टेंस कितना है twenty five, twenty five plus two point five कितना हो जाएगा, आई जी अपॉन आई, ये हो जाएगा two point five divided by twenty seven point five, ये कितना आएगा वन बाई इलेवन आएगा। आई जी अपॉन आई की one by eleven, I G upon I, I G upon I, I G upon I किधर गया, वन अपॉन इलेवन ये है ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।